सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल SplashDoor को और बेल आइकन प्रेस करिए लेटेस्ट अपडेट्स देखने के लिए। दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल SplashDoor में। और फ्रेंड्स आज हम देखने वाले हैं how to use Facebook gaming app. जी हाँ दोस्तों, तो इसी फिफ्टींथ अप्रैल को फेसबुक ने अपना गेमिंग ऐप लॉन्च कर दिया है। तो अब हम इसके फीचर्स इस वीडियो में देखने वाले हैं और कैसे डाउनलोड करना है, कैसे यूज़ करना है इस ऐप को, सारा कुछ हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपना वीडियो, हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाने के बाद टाइप करना है Facebook gaming. इसके बाद आप जैसे ही Facebook gaming टाइप करने के बाद सर्च करेंगे तो आप इस ऐप पे आ जाएंगे। आप इसका लोगो अच्छे से देख लीजिए, इसमें लिखा हुआ है Facebook gaming watch play and connect. तो दोस्तों अब आपको इस ऐप को इंस्टॉल करना है। मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया, इसलिए मेरे पास ओपन का ऑप्शन आ रहा है। तो अब हम इस ऐप को लॉन्च करने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप जैसे ही इस ऐप को ओपन करेंगे तो आपको इस टाइप का कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। फिर आप, आप इस ऑप्शन पे आ जाएंगे, यहाँ पे लॉगिन पेज है। लॉगिन पेज में अगर आपके मोबाइल में पहले से फेसबुक इंस्टॉल्ड है, अगर आप उसमें लॉगिन है तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट उसी आईडी से लॉगिन करने का ऑप्शन आ जाएगा, और नहीं तो उसके नीचे आपको स्विच अकाउंट का भी ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उसको भी ऑप्ट कर सकते हैं और किसी दूसरे अकाउंट से भी आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। फ्रेंड्स लॉगिन करने के बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे। तो जैसा आपको फेसबुक में जो न्यूज़ आती है, जो फीड्स आती हैं, सेम एज it is यहाँ पे आपको गेम रिलेटेड फीड्स जो हैं वो दिखाई दे रही हैं। यहाँ पे आप उसमें लाइक कमेंट शेयर कर सकते हैं एज it is जैसा कि आप फेसबुक पे अपने करते हैं। यहाँ पे आपको बस डिफरेंस इतना है कि गेम रिलेटेड सारी फीड्स आ रही हैं। इसके बाद आप सेकंड ऑप्शन में सबसे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको गेम खेलने के लिए बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे आप कैटेगरी वाइज भी यहाँ पे गेम को चूज़ कर सकते हैं और फिर सी ऑल में जाएंगे तो यहाँ पे आपको सारे गेम्स दिखाएगा। आप किसी भी एक गेम को यहाँ पे प्ले कर सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे लूडो क्लब में जाता हूँ तो प्ले जैसे ही क्लिक करूँगा तो यहाँ पे अब आप देख रहे हैं ये जो गेम है वो लोड होना स्टार्ट हो गया है। ये आपसे कुछ परमिशंस मांग रहा है, आप इसको अलाउ कर सकते हैं और अलाउ नहीं भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको इस गेम को डाउनलोड नहीं करना है अपने मोबाइल में, बहुत अच्छी चीज़ है, आप इसको ऑनलाइन ही खेल सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं प्ले now का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है और आप यहाँ पे अपने फ्रेंड्स को भी इन्वाइट कर सकते हैं प्ले करने के लिए। इसके बाद हम जैसे ही यहाँ पे बैक जाते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारे नीचे भी ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं और ऊपर क्विट का भी ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्विट भी कर सकते हैं। फिर इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे आ जाएंगे, थर्ड ऑप्शन में सबसे नीचे आपको दिखाई दे रहा है, तो आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऐप की बहुत सारी जितनी भी चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई देने लगेंगी। आप देख रहे हैं सजेस्टेड गेम्स आपको दिखाई दे रहे हैं, फिर उसके बाद वॉच्ड बाय और फ्रेंड्स, मतलब कि आपके फ्रेंड्स ने जो जो गेम्स देखे हैं वो दिखाई दे रहे हैं। पॉपुलर जो लाइव नाउ हैं, मतलब कि जो पॉपुलर लोग जो खेल रहे हैं अभी गेम्स को लाइव, वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। सजेस्टेड गेमिंग ग्रुप्स आपको दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारे ग्रुप्स हैं एज it is जो आपके फेसबुक में रहते हैं, उस टाइप के ग्रुप्स भी आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं गेम रिलेटेड। इसके बाद आपको ऊपर भी कैटेगरीज दिखाई दे रही हैं, तो यहाँ पे आप गेम्स में जा सकते हैं, तो यहाँ पे आपको सारे गेम्स रिलेटेड सारी चीज़ें दिखाई देने लगेंगी, जो livestreaming हो रही है, क्लिप्स ऑफ एंटरटेनमेंट है, बहुत सारे गेम्स हैं, पबजी मोबाइल आप फॉलो कर सकते हैं इसको।
यहाँ पे आपको सारी गेम रिलेटेड चीज़ें दिखाई देंगी। फिर आप सेकंड ऑप्शन में जाएंगे वीडियो स्ट्रीमिंग, तो यहाँ पे जो लोग livestream कर रहे हैं गेम्स को वो आपको यहाँ पे सारी दिखाई दे जाएंगी। इसके बाद आप यहाँ पे थर्ड ऑप्शन में स्ट्रीमर्स में जाएंगे तो जो टॉप स्ट्रीमर्स हैं जो लाइव खेलते हैं सारे लोगों की यहाँ पे आपको प्रोफाइल्स दिखाई दे रही हैं। आप किसी की, की भी प्रोफाइल में जाके उसको फॉलो कर सकते हो, उसको फ्रेंड बना सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे ग्रुप्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आप ग्रुप्स जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो एज इट इज़ जो आपका फेसबुक में ग्रुप होता है, यहाँ पे आपके गेम रिलेटेड ग्रुप है, तो ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद आप उसमें गेम रिलेटेड डिस्कशंस कर सकते हैं। इसके बाद आपको फोर्थ ऑप्शन जो दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आप अपने फ्रेंड से यहाँ पे चैट भी कर सकते हैं, ये आपको ऑप्शन देता है। सेम जो आपका फेसबुक में ऑप्शन रहता है चैट का, वैसे ही आप यहाँ पे चैट भी कर सकते हैं। इसके बाद आप सबसे ऊपर राइट कॉर्नर में देख रहे हैं टॉप पे आपको प्रोफाइल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इनवाइट करना है अगर किसी फ्रेंड को अपने साथ खेलने के लिए, तो इनवाइट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। फिर सेम जो हमने पीछे ऑप्शंस देखे हैं ब्राउज ग्रुप्स, गेम्स, स्ट्रीमर्स, तो यहाँ पे आपको वो सारे ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे गो लाइव भी जा सकते हैं। गो लाइव जाने का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, मतलब कि अगर आपके मोबाइल में कोई गेम है और उसको आप चाह रहे हैं कि फेसबुक पे लाइव खेलें, तो ये फेसबुक जो है वो आपको वो ऑप्शन दे रहा है, तो आप उस पर गो लाइव पे जैसे ही क्लिक करें, जैसे ही आप गो लाइव पे क्लिक करेंगे तो ये ऐप आपसे आप कुछ परमिशंस मांग रहा है, तो आपको इसको ओके करना है। ओके जाएंगे तो यहाँ पे आपको इसको परमिशन को अलाउ करना है। तो जैसे ही आप परमिशन को अलाउ कर देंगे उसके बाद आप फिर बैक आएंगे तो यहाँ पे आप फिर यहाँ पे अपने मोबाइल से किसी भी गेम को ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप ऐड गेम पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप एक इंटरफेस पे जाएंगे। यहाँ पे आपको अपनी सारी ऐप्स दिखाई दे रही है। यहाँ से आप किसी भी अपने गेमिंग ऐप को चूज़ कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे अपने एक गेमिंग ऐप को चूज़ करता हूँ और यहाँ पे ये ऐड हो जाएगा। इसके बाद ऐड होने के बाद आप उसके आगे देख रहे हैं गो लाइव का ऑप्शन है, तो वहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका गेम जो है वो आपके मोबाइल में प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा और उसके ऊपर आपको एफ लाइव का ऑप्शन दिखाई देगा। तो आप जैसे ही एफ लाइव पे क्लिक करेंगे तो आप अपने गेम के साथ ऑनलाइन स्ट्रीम कर सकते हैं फेसबुक पे और उस पर लोग फिर रिएक्शंस भी दे सकते हैं। एज इट इज़ जैसा कि फेसबुक के लाइव ऑप्शन में आपको ऑप्शन देता है, वैसा ही यहाँ पे ये ऑप्शन आपको गेम के साथ दे रहा है।
इसके साथ फ्रेंड्स फिर आपको ऊपर बहुत सारी कैटेगरीज दिखाई दे रही हैं। फॉलो गेम्स, अगर आपको किसी गेम को फॉलो करना है, आप चाह रहे हैं उस गेम से रिलेटेड आपको अपडेट्स आते रहें तो आप यहाँ पे उस गेम को फॉलो कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्लिप्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो जो भी लोग लाइव खेलते हैं उनकी क्लिप्स आपको, गेम की क्लिप्स यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएंगी। बहुत सारी क्लिप्स हैं यहाँ पे। इसके बाद आपको फॉलोइंग का ऑप्शन दिखाई देता है, मतलब कि अगर आपने किसी को फॉलो किया है तो वो आपको ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे जाएगा, और अगर आपको किसी को फॉलो करना है तो वो भी ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद आपको फ्रेंड्स ग्रुप्स के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, तो हमने जैसा पीछे देखा था आप किसी भी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। सारे था दोस्तों Facebook gaming app. आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट कर सकते हैं। इस ऐप से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, और मैंने इस ऐप की लिंक जो है वो अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो आप वहाँ से जाके इस ऐप को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही नए अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को और हमारे साथ बने रहिए। Thank you friends, thanks for watching this video, have a nice day.